प्रिय छात्रों, आज हम लोग त्रिकोणमिति के अंतर्गत कोणों का मापन टॉपिक पढ़ेंगे और उस पर आधारित कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स और होम एग्जाम्स के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। कोणों की मापने की मुख्यतः दो पद्धतियां हैं, षष्टक षष्टिक पद्धति अथवा आंग्ल पद्धति अथवा डिग्री पद्धति फर्स्ट है, और सेकंड है वृत्तीय पद्धति। एक अन्य पद्धति भी है फ्रांसीसी पद्धति, उसका अध्ययन हम आगे के वीडियोज में करेंगे। फर्स्ट, षष्टिक पद्धति अथवा आंग्ल पद्धति अथवा डिग्री पद्धति में एक समकोण को नब्बे बराबर भागों में विभक्त किया जाता है और इनमें से प्रत्येक भाग को एक अंश अथवा एक डिग्री कहते हैं, जिसे प्रतीक एक अंश से प्रदर्शित करते हैं। पुनः एक अंश को साठ बराबर भागों में विभक्त कर दिया जाता है और इनमें से प्रत्येक भाग को एक मिनट कहते हैं, जिसे प्रतीक एक पर डैश से प्रदर्शित करते हैं और इसे एक मिनट पढ़ते हैं। पुनः एक मिनट को साठ बराबर भागों में विभाजित किया जाता है, जिनमें से प्रत्येक भाग को एक सेकेंड कहा जाता है और इसे वन पे डबल डैश से प्रदर्शित किया जाता है। अतः एक समकोण बराबर नब्बे अंश, एक अंश बराबर साठ मिनट और एक मिनट बराबर साठ सेकेंड। अब सेकेंड, वृत्तीय पद्धति में कोण को मापने की इकाई रेडियन होता है। किसी वृत्त में त्रिज्या के बराबर लंबाई के चाप द्वारा वृत्त के केंद्र पर जो कोण अंतरित किया जाता है, सबटेंड किया जाता है, उसे वन रेडियन कहा जाता है। इसे प्रतीक वन पावर सी से प्रदर्शित किया जाता है। चित्र में वन रेडियन को दर्शाया गया है। अब कुछ रिजल्ट है, कुछ नोट है, उसके बारे में देखना है। एक रेडियन बराबर one eighty upon pi degree होता है और यह मान संतावन डिग्री सोलह मिनट बाईस सेकेंड के बराबर होता है। यह मान सीधे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में आता है। ये अप्रोक्सीमेट वैल्यू है, लगभग में मान है। दूसरा, pi radian equal to one eighty degree होता है। थर्ड नोट है, अंश माप को डिग्री मेजर को रेडियन माप में रेडियन मेजर में बदलने के लिए पाई अपान वन एटी से मल्टीप्लाई करना चाहिए।
एग्जाम्पल, यदि हमको थर्टी डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करना है तो हमें थर्टी डिग्री में थर्टी डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करना है तो हमें thirty into pi upon one eighty कर देना चाहिए और फिर थर्टी से one one hundred eighty cancel हो जाएगा तो हमें प्राप्त हो जाएगा thirty degree equal to pi upon six radian. इसी प्रकार यदि हमको फोर्टी फाइव डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करना है तो हमें प्राप्त हो जाएगा forty five degree equal to forty forty five into pi upon one eighty radian. फिर फोर्टी फाइव से वन हंड्रेड एटी फोर टाइम्स में कैंसिल हो जाएगा तो हमें प्राप्त हो जाएगा forty five degree equal to pi upon four radian. यदि कोई सिंबल नहीं लिखा है तो भी एंगल को रेडियन में ही पढ़ा जाता है, अतः forty five degree equal to हो जाएगा पाई बाई फोर। अब आगे रेडियन माप को अंश माप में बदलने के लिए वन हंड्रेड एटी अपान पाई से मल्टीप्लाई करना चाहिए। Example pi by three radian है, यदि हमको डिग्री में इसे कन्वर्ट करना है तो pi by three radian equal to हो जाएगा pi by three into one hundred eighty upon pi degree. फिर पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा और वन अप अगले स्टेप में ये हो जाएगा one hundred upon three degree के इक्वल, और जब हम one hundred eighty upon three degree के इक्वल और फिर जब हम वन हंड्रेड एटी को थ्री से डिवाइड करेंगे तो हमें finally pi upon three radian का वैल्यू सिक्सटी डिग्री प्राप्त हो जाएगा। इसी प्रकार यदि हम two pi by three radian को डिग्री में कन्वर्ट करना चाहें तो two pi by three radian equal to हो जाएगा two pi by three into one hundred eighty upon pi degree. फिर पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा और नेक्स्ट स्टेप में हमें two two into one hundred eighty upon three degree प्राप्त हो जाएगा। फिर थ्री से one hundred eighty sixty times में कैंसिल हो जाएगा और हमें प्राप्त हो जाएगा टू इंटू सिक्सटी डिग्री और finally two pi by three radian equal to हो जाएगा one hundred twenty degree. Next question में, नेक्स्ट एग्जाम्पल में हमें इलेवन अपान सिक्सटीन रेडियन को डिग्री में कन्वर्ट करना है तो eleven upon sixteen radian equal to हो जाएगा eleven upon sixty into one hundred eighty upon pi degree. फिर हम नेक्स्ट स्टेप में पाई के प्लेस पे इसका अप्रोक्सीमेट वैल्यू ट्वेंटी टू अपान सेवन रख देंगे। पाई का बाईस बटा सात लगभग में मान होता है। फिर अगले स्टेप में ये इक्वल हो जाएगा थर्ड अपान सेवन न्यूमरेटर में चला जाएगा तो eleven into one hundred eighty into seven upon sixty into twenty two हो जाएगा। फिर इलेवन से ट्वेंटी टू टू टाइम्स में कैंसिल हो जाएगा और वन हंड्रेड एटी को और सिक्सटीन को हम फोर से कैंसिल कर देंगे तो न्यूमरेटर में फोर फाइव इंटू सेवन प्राप्त हो जाएगा और डिनोमिनेटर में फोर इंटू टू प्राप्त हो जाएगा। फिर नेक्स्ट स्टेप में हमें eleven upon sixty radian equal to forty five into seven upon eight degree प्राप्त हो जाएगा।
फिर नेक्स्ट स्टेप में eleven upon sixteen radian equal to हमें three hundred fifteen upon eight degree प्राप्त हो जाएगा, क्योंकि फोर्टी फाइव में सेवन से मल्टीप्लाई करने पे थ्री हंड्रेड फिफ्टीन होता है। फिर नेक्स्ट स्टेप में हम थ्री हंड्रेड फिफ्टीन डिग्री को एट से डिवाइड कर देंगे तो हमें प्राप्त हो जाएगा eleven upon sixteen radian equal to thirty nine whole three upon eight degree. फिर नेक्स्ट स्टेप में इक्वल हो जाएगा thirty nine degree plus three upon eight degree के। अब डिग्री को मिनट में कन्वर्ट करने के लिए सिक्सटी से मल्टीप्लाई करना चाहिए, तो फिर ये नेक्स्ट स्टेप में इक्वल हो जाएगा thirty nine degree plus three upon eight into sixty minute. Three upon eight degree में हम सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये मिनट में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट स्टेप में ये इक्वल हो जाएगा thirty nine degree plus forty five by में टू मिनट के। फिर नेक्स्ट स्टेप में इक्वल हो जाएगा थर्टी नाइन डिग्री और twenty two whole one by two minute के। फिर नेक्स्ट स्टेप में इक्वल हो जाएगा thirty nine degree plus twenty two minute plus one by two minute के। फिर हम नेक्स्ट स्टेप में वन बाई टू मिनट को सेकेंड में कन्वर्ट कर देंगे और मिनट को सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए सिक्सटी से मल्टीप्लाई करना चाहिए, तो फिर हमें नेक्स्ट स्टेप में प्राप्त हो जाएगा eleven upon sixteen radian equal to thirty nine degree plus twenty two minute plus one by two into sixty second. फिर टू से सिक्सटी कैंसिल हो जाएगा तो हमें नेक्स्ट स्टेप में प्राप्त हो जाएगा thirty nine degree plus twenty two minute plus thirty second. फिर नेक्स्ट स्टेप में हमें प्राप्त हो जाएगा eleven upon sixty radian equal to thirty nine degree twenty two minute और थर्टी सेकेंड। यह एग्जाम्पल भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में पूछा जा चुका है, इसलिए इसे सॉल्व करने का प्रोसेस आपको ध्यान रखना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में कुछ नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें ये बताना है कि minus forty seven degree thirty minute के संगत रेडियन माप क्या होगा। फर्स्ट ऑप्शन है माइनस सेवेंटी पाई नहीं minus seventeen pi upon seventy two radian. Second option है minus nineteen pi upon seventy two radian. Third option है minus nineteen pi upon seventy two radian. Second option और थर्ड ऑप्शन दोनों सेम ही है। और फोर्थ ऑप्शन है minus twenty three pi upon seventy two radian. देखिए इसे हम सॉल्व करते हैं। तो minus forty seven degree thirty minute equal to हो जाएगा माइनस फिर in bracket forty seven degree plus thirty minute और फिर नेक्स्ट स्टेप में हो जाएगा हम मिनट को डिग्री में कन्वर्ट करेंगे और मिनट को डिग्री में कन्वर्ट करने के लिए सिक्सटी से डिवाइड कर देना चाहिए। तो फिर minus forty seven degree thirty minute equal to हो जाएगा minus in bracket forty seven degree plus thirty upon sixty degree. फिर थर्टी से सिक्सटी कैंसिल हो जाएगा तो हमें नेक्स्ट स्टेप में प्राप्त हो जाएगा minus forty seven degree plus one upon two degree. फिर एलसीएम ले लेंगे तो हमें प्राप्त हो जाएगा minus in bracket four ninety four degree plus one degree upon two.
फिर नेक्स्ट स्टेप में हमें प्राप्त हो जाएगा minus ninety five upon two degree. फिर डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करने के लिए पाई अपान वन हंड्रेड एटी से मल्टीप्लाई कर देना चाहिए। तो नेक्स्ट स्टेप में प्राप्त हो जाएगा minus ninety five upon two into pi upon one hundred radian. जब हम पाई अपान वन हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो डिग्री रेडियन में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर फाइव से हम नाइन्टी फाइव को और वन हंड्रेड एटी को कैंसिल करा देंगे तो हमें प्राप्त हो जाएगा नेक्स्ट स्टेप में minus forty seven degree thirty minute equal to minus nineteen pi upon seventy two radian. तो इसलिए ऑप्शन बी और ऑप्शन सी दोनों ही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें ये बताना है कि वन रेडियन का मान क्या होगा। फर्स्ट ऑप्शन है fifty six degree seventeen minute twenty two second, second option है fifty seven degree sixteen minute twenty two second और थर्ड ऑप्शन है fifty eight degree twenty one minute twenty two second और फोर्थ ऑप्शन है fifty nine degree seventeen minute twenty two second. ये सारा आप, सारा ऑप्शन अप्रोक्सीमेट वैल्यू में दिया गया है, सारा लगभग में मान दिया गया है। इसे यह यह जो है सीधे रिजल्ट है, याद रखना है आपको कि वन रेडियन इक्वल टू होता है fifty seven degree sixty minute twenty two second लगभग, इसलिए ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ड, वन रेडियन का कोण बराबर होता है। फर्स्ट ऑप्शन है पाई बाई टू समकोण के, सेकंड ऑप्शन है two pi two by pi समकोण के, थर्ड ऑप्शन है पाई अपान थ्री समकोण और फोर्थ ऑप्शन है फाइव अपान पाई समकोण। तो हमें पता है हम कि one radian equal to one hundred eighty upon pi degree होता है। Therefore one radian equal to हो जाएगा two into ninety degree upon pi. फिर नेक्स्ट स्टेप में ये हो जाएगा one radian equal to two into ninety degree को हम वन समकोण लिख सकते हैं, यानी कि टू समकोण अपान पाई हो जाएगा। फिर नेक्स्ट स्टेप में हो जाएगा one radian equal to two upon pi समकोण, तो इसलिए यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। फोर्थ क्वेश्चन है, किसी वृत्त में त्रिज्या के बराबर लंबाई के चाप द्वारा वृत्त के केंद्र पर अंतरित कोण होता है। फर्स्ट ऑप्शन है वन रेडियन, सेकंड ऑप्शन है टू रेडियन, थर्ड ऑप्शन है थ्री रेडियन और फोर्थ ऑप्शन है फोर रेडियन। तो ये सीधे अब आपको बताया गया है, ये रिजल्ट है कि किसी वृत्त में त्रिज्या के बराबर लंबाई के चाप द्वारा वृत्त के केंद्र पर अंतरित कोण वन रेडियन होता है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन है 520 डिग्री के संगत रेडियन माप क्या होगा। तो फर्स्ट ऑप्शन है 22 pi upon nine, second option है 23 pi upon nine, third option है 26 पाई अपान नाइन और फोर्थ ऑप्शन है 29 पाई अपान नाइन। तो देखिए इसका सॉल्यूशन, 520 degree equal to हो जाएगा 520 into pi upon one eighty radian. फिर टेन से कैंसिल करा देंगे तो हमें प्राप्त हो जाएगा 52 पाई बाई में 18 radian. फिर टू से हम कैंसिल करा देंगे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को तो हमें प्राप्त हो जाएगा 26 पाई अपान नाइन radian. इसलिए यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। इस प्रकार हमें आशा है कि आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा और यह टॉपिक कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स और होम एग्जाम्स के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। फिर भी यदि आपको कोई दिक्कत होगा इसे समझने में तो कमेंट्स करके बताइएगा, उसे फ्यूचर में सॉल्व करने का कोशिश किया जाएगा। थैंक्स।